आज मैं आपको साइन्स का चाप्टर को का अब्जेक्टिव्स कुछनां पर करवाने जारी हूं जो कि बुग की पेस नमबर 31 और 35 में अबलेबल है तो आप देख सेते हैं कि बुग के पेस नमबर 31 में ये अब्जेक्टिव्स अबलेबल हैं तो इसमें क्या क्विश्चन है कि given in the box are some things around us arrange the things in the correct column इस बॉक्स में कुछ matter दिये गया matter की example दिये गया जो कि हमारे आसपास अबलेबल होते हैं तो आपको क्या करना है कि कौन solid है कौन liquid है और कौन gas है तो उसकी property को समझ कर आपको अलग-अलग कॉलम में लिखना है ठीक है तो होब कि आप लोगों ने यह पहले ही कर लिया होगा तो कि जब आप समझ चुके थी तो आपके लिए आसान होगा पट फिर भी मैं आपको एक बार चेक करा देती हूं कि आपका यह सही है या फिर गलग है तो देखिया solid में मैंने क्या-क्या डाला है हाट, chair, tree, ice, cubes and key liquid में मैंने क्या-क्या डाला है, juice, milk, water, soup, tea आपने भी सही डाला होगा और गैस में मैंने डाला है बीज एर इंसाइड फुट बॉल एर फाम विंट एर इंसाइड बलून ओके ठीक है अब हम बुक की पीस नंबर 35 में आ जाते हैं इस नंबर 35 में मैं आ जाते है ठीक ग्रेक्ट एंसर तो फस्त प्रोसस भाइच अलिक्विट तर्स इंट ग्रेक्विट इस प्रोसस की द्वारा लिक्विट जो है वो गैस में बदल जाता है गर्मोने के बाद इसको क्या बलते हैं लोग चार अप्शिंस अबलेबल और पॉर आपके बनाद फिक के अपके बती तो प्रोसस अनगे बदल जाता है गर्म होने पे वो प्रोसस क्या है मेल तेक रहती है कुछिए नमबर 4 अब तर गोस जोनी ऑन होग जए बतर जब बहने लगताई गर्मी के दिन में ये किस सीज़त अप्शिंग ए प्रोसस क्या है बदे का एग्जामपल है so this is example of this is an example of melting fifth the process by which a liquid turns into solid on cooling liquid solid में बदल जाएगा थंडा होने पर वो क्या कहलाएगा freezing आप सबने अची से पढ़ाओ और समझा है तो आप सारी बच्ची बिल्कुल सही बनाया होंगे एक है बी फिलेंदे ब्लांक्स थिंक अच्छा वातर जूस मिल्क और आपक्स दैश और साइब नो फिक्ष्ट दैश तो क्या इसमें फिल्क करेंगे हम लोग वाल्यूम लेकिन फिक्स शेप इसका नहीं होता है okay a dash is a matter that has no shape or size of its own medical gas a dash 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 are the states of matter तो solid liquids and gases यह question तो काफी easy था dash is anything that has mass and takes up space so the answer is matter dash is the process by which a liquid turns into solid on cooling फिरसे यह question है तो answer is freezing okay अभी हमने उपर देखा था रिक दर करेक्ट option में और यह फिलें ब्लांक्स में भी same question है dash have a fixed shape and size and do not flow बिल्कुल इजी solids fixed shape और size होता और यह flow नहीं करता है 7th dash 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 and dash are the are some process through which matter may change from one state to another यह सारे process है जो की पढ़ाया पढ़ाई हुए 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 है melting, vaporization, condensation and freezing okay यह सारे process के तुरू matter एक state से दूस्टे state में बदलता है अब हमारा last question आगया that is match the following melting, melting को मैंने किसमे मैच किया है, ice turns into water, evaporation को मैंने किसमे मैच किया है, water turns into vapor, mixture of different gases, different gases का mixture क्या है, air, fourth pencil, pencil is a solid and fifth oil is a liquid, okay आप सब ने भी correct बनाया होगा, क्योंकि बहुत easy objectives questions दे तो आप एक बार बस match कर लीजेगा, और जिन बच्चों ने नहीं बनाया है वो बच्चे बना लेंगे देखकर और इसके साथ remember करना भी शुरू कर देंगे, objectives बहुत important है, और जिन जिनके पास book नहीं है तो वो notebook में note down करके remember करेंगे, till then take care, thank you